Hello everyone, welcome on my Hindi Gyan Bodh YouTube channel. दो ऐसी यूनिवर्सिटी है जहां से PhD Admission की नोटिफिकेशन निकल के आई है और दोनों ही स्टेट यूनिवर्सिटी हैं और दोनों ही यूनिवर्सिटी में हिंदी सब्जेक्ट हैं। तो इसी तरह हिंदी सब्जेक्ट से असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब अपडेट और PhD Admission अपडेट पाने के लिए हिंदी सब्जेक्ट से आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो जो पहली यूनिवर्सिटी है वो है यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई। तो मैं अभी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो लेटेस्ट न्यूज़ यहाँ पे ये स्क्रॉल होता रहता है। यहाँ पे हम सारी नोटिफिकेशन को व्यू ऑल पे क्लिक करके हम नहीं देख पाएंगे क्योंकि यहाँ पे ऐसे ही स्क्रॉल होता रहता है, जो काफ़ी बड़ी इसमें कमी है। तो मैंने PhD Admission की नोटिफिकेशन जो यहाँ पे स्क्रॉल हो रही थी उसको मैंने डाउनलोड कर लिया है। तो उसको ओपन करते ही कुछ इस तरह से दिखेगा, पेट एप्लीकेशन फॉर्म। तो यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर पाएंगे। यहाँ पे नीचे नोटिस बोर्ड पे देखिए लिखा हुआ है कि for PET 2021 notification and subject link here. तो 2021 का पेट नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया हुआ है, साथ में सब्जेक्ट भी दिए हुए हैं किस सब्जेक्ट में कितनी सीट है। और ये 2018 का रूल रेगुलेशन का लिंक है यहाँ पे। इसको डाउनलोड करेंगे तो हम एलिजिबिलिटी देख सकेंगे कि किस तरह से कौन से कैंडिडेट इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो नॉर्मली हर पेट एग्ज़ाम को फिल करने के लिए, अप्लाई करने के लिए अपने मास्टर डिग्री में 55% मार्क्स चाहिए और 5% का रिलैक्सेशन चाहिए होता है। तो ये आप खुद से भी कवर कर सकते हैं, एक बार चेक कर लीजिएगा। उसके बाद तीसरे नंबर पे मेंशन किया हुआ है कि some mobile number and और email address are not allowed for more than one application. तो एक से ज़्यादा एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए आपको अलग-अलग मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस की ज़रूरत पड़ेगी। एक ही ईमेल आईडी से आप एक से ज़्यादा फॉर्म को नहीं फिल कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो हम पहले नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके पढ़ लेते हैं। तो नोटिफिकेशन ये है, मैंने इसको डाउनलोड पहले से कर रखा था। यहाँ पे देखिए, इसको हम जूम कर लेते हैं। तो ये वो नोटिफिकेशन है पेट 2021 नोटिफिकेशन PhD के लिए। Online link will be opened six October 2021। तो 6 अक्टूबर से ये ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल होना शुरू हो चुका है। लास्ट डेट इसकी है 26 अक्टूबर और last date for acceptance of application 26 October ही है। एलिजिबिलिटी दी गई है, आप वो 2018 जो मैंने आपको दिखाया था अभी उसमें आप देख सकते हैं। और कौन से कैंडिडेट एग्जेम्प्ट रहेंगे ये सब मेंशन किया हुआ है उसमें। दूसरी बात, तो यहाँ पे payment will be accept online mode only. General category के लिए 1000 है, रिजर्व कैंडिडेट के लिए यहाँ पे S C, S T, V J, N T, S B C, O B C, E W S ये कैंडिडेट हैं, रिजर्व कैंडिडेट। इनकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है पाँच सौ रुपये है। सिलेबस आप इसकी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, ये सारा कुछ मेंशन किया हुआ है। और यहाँ पे देखिए हाईलाइट किया हुआ है बोल्ड में, no offline form will be accepted, तो ऑनलाइन फॉर्म ही आपने अप्लाई करना है। Closing at midnight of twenty six October, तो ये तो पहले से ही टॉप में ही लिखा हुआ था। बाकी की जो मेन मेन है वो मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे नीचे आप देख लेते हैं सब्जेक्ट, किस किस सब्जेक्ट में यहाँ पे कितनी सीट है ये मेंशन नहीं किया हुआ है कि मतलब यहाँ पे इतने डिपार्टमेंट हैं जहाँ से ये PhD Admission की सीट निकली हुई है। तो देखिए ग्यारहवें नंबर पे हिंदी सब्जेक्ट है, तो टोटल यहाँ पे जो सब्जेक्ट हैं सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन सब्जेक्ट हैं टोटल जहाँ से PhD Admission की नोटिफिकेशन निकला है। तो आप अपना सब्जेक्ट वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, हर डिपार्टमेंट में है। तो ये था नोटिफिकेशन पेज। अब हम बैक जाके अब कौन-कौन से कैंडिडेट एग्जेम्प्ट रहेंगे ये देख लेते हैं। इसको डाउनलोड कर लेती हूँ मैं, इसको थोड़ा सा जूम कर लेती हूँ, कुछ ज़्यादा ही जूम हो गया। यहाँ पे इसको नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो देखिए सोलह पेज का ये, तो यहाँ पे देखिए रिलैक्सेशन दिया गया है फाइव परसेंट का रिजर्व कैंडिडेट के लिए, और फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए। और यहाँ पे और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करती हुई आ रही हूँ तो मैं जो मेन मेन है उसको कवर करवा देती हूँ। प्रोसीजर क्या होगा PhD Admission का वो दिया हुआ है। आपका जो एंट्रेंस टेस्ट होगा सत्तर परसेंट आपका वेटेज दिया जाएगा रिटर्न टेस्ट का, और थर्टी परसेंट आपका इंटरव्यू का होगा। ये सारा मेंशन किया हुआ है। नॉर्मली हर एंट्रेंस टेस्ट में यही मेंशन किया होता है। तो बाकी की आप इन्फॉर्मेशन खुद से कवर कर लीजिएगा। यहाँ पे एग्जेम्प्ट रहेंगे देखिए इस एंट्रेंस टेस्ट से जिन्होंने यूजीसी नेट से UGC, CSR NET, SLET, GATE ये सारा क्वालिफाई किया हुआ है, ये कैंडिडेट एग्जेम्प्ट रहेंगे एंट्रेंस टेस्ट से। ये आप पढ़ लीजिएगा खुद से। तो यही सारी इन्फॉर्मेशन है, इसको आप खुद से भी कवर कर सकते हैं। जो मेन मेन था मैंने आपको बता दिया। तो ये थी पहली यूनिवर्सिटी, और जो दूसरी यूनिवर्सिटी है उसको हम कवर करते हैं। अगली जो यूनिवर्सिटी है वो है सोबन सिंह जीना विश्वविद्यालय अल्मोड़ा उत्तराखंड। तो यहाँ से PhD Admission की नोटिफिकेशन निकल के आई है। ये भी एक स्टेट यूनिवर्सिटी है। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो देखिए PhD entrance exam 2021, तो यहाँ पे पीएचडी ब्रोशर दिया हुआ है, इसको हम डाउनलोड करके अभी रीड आउट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो देखिए स्टूडेंट इंपॉर्टेंट लिंक, यहाँ पे भी आपको वही नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, एंट्रेंस एग्जामिनेशन पीएचडी और एंट्रेंस एग्जामिनेशन सिलेबस। तो यहाँ से आप सिलेबस भी डाउनलोड कर पाएंगे और साथ में तो यहाँ पे साथ ही एंट्रेंस एग्जामिनेशन पीएचडी का नोटिफिकेशन भी देख पाएंगे। तो हम चलिए पहले ब्रोशर को डाउनलोड करके पढ़ लेते हैं। ये इस यूनिवर्सिटी का ब्रोशर है, सोबन सिंह जीना विश्वविद्यालय अल्मोड़ा उत्तराखंड। ये eligibility for PhD admission programme, यहाँ पे 55% मार्क्स चाहिए, मास्टर डिग्री में 5% का रिलैक्सेशन दिया गया है। तो यहाँ पे जो candidate UGC NET SET JRF holder हैं उनका डायरेक्ट एडमिशन होगा, लेकिन उन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो प्रोसीजर क्या होगा पीएचडी एडमिशन का, वो सारा मेंशन किया हुआ है। उसके बाद देखिए the candidate shall be selected for admission to the PhD programme. तो यहाँ पे देखिए RDET through research entrance test के थ्रू पीएचडी में एडमिशन होगा। साथ ही जिन्होंने नेट सेट ये सब क्वालिफाई कर रखा है उनका डायरेक्ट एडमिशन होगा विदाउट एंट्रेंस टेस्ट का। और यहाँ पे देखिए एडमिशन लिस्ट किस तरह से मेरिट लिस्ट बनेगी, जेआरएफ की अलग से बनेगी, रिटन टेस्ट वालों की अलग, और टीचर कैंडिडेट जो हैं उनकी अलग मेरिट लिस्ट बनेगी। उसके बिहाफ पे यहाँ पे मेरिट लिस्ट बनेगी और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो यहाँ पे 70% एंट्रेंस टेस्ट की वेटेज है, 30% यहाँ पे वाइवा इंटरव्यू का है। प्रोसीजर क्या होगा एडमिशन का, एंट्रेंस टेस्ट और डायरेक्ट एडमिशन इस तरह से है। बाकी की इंफॉर्मेशन आप खुद से भी कवर कर सकते हैं। ये, ये सारे कैंडिडेट जो हैं इनका डायरेक्ट एडमिशन होगा। और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो जो मेन मेन है मैं आपको बता देती हूँ। अब यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट कितने कितने सब्जेक्ट हैं यहाँ पे, टोटल तेईस सब्जेक्ट हैं और हर सब्जेक्ट में कितनी सीट है वो आप देख लीजिए। तो मैं पांचवें नंबर पे हिंदी, हिंदी में देखिए 26 सीट हैं। बाकी आप अपना सब्जेक्ट यहाँ पे वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। तो दो सौ बावन टोटल सीट हैं और 23 सब्जेक्ट हैं। एंट्रेंस टेस्ट आपका 26/10/2021 को होगा, यह मेंशन है। और एंट्रेंस टेस्ट की जो फीस है दो हज़ार पचासी है, बहुत ज़्यादा फीस है। एंट्रेंस एग्ज़ाम डेट जो है वो है चौदह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस। एग्ज़ाम टाइमिंग ग्यारह से दो बजे तक। एग्ज़ाम कहाँ पे होगा आपका, सोबन सिंह जीना कैंपस अल्मोड़ा में ही होगा। ये कॉलेज है L L S M P G college Pithoragarh.
और दो यूनिवर्सिटी हैं जहाँ से PhD Admission की अपडेट निकली है। मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया जो मेन मेन था, बाकी अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ध्यान से सोच समझकर इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। और इन दोनों वेबसाइट का लिंक मैं आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इसी तरह हिंदी सब्जेक्ट से PhD Admission की अपडेट और असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।